सितबो शामनाद मंदिर एवं प्रसित प्राचन मंदिर है जो भक्तों का जमावदा सावन मास भर लगा रहता है जो लोग अपनी सच्चे मनत लेकर यहां आते हैं वो भोली शंकर भगवार उनकी मन कामना को पूर्ण करते हैं कहा जाता है कि अंग्रेजों द्वारा खुदाई करने के बाद 1903 में शिवलिंग स्वय निकला था जब यहां खुदाई चल रही थी तब शिवलिंग से स्वय रखत निकलने लगा था यहां यह मूर्ती स्वय प्रकत हुई है श्यामनाद मंदिर की एक कावत है और जहां एक नेतरहीन मिस्त्री ने भोले शंकर से मनत माँगी थी कि अगर हमारी आंखों में रॉषणि ayakी तो हम मंदर का निर्मान शुवर करवाएंगे बोले नातिय गृपा उसे नेत्रेहिन मिस्त्री की आखी आ गई और उसने श्रिवाले का नर्मान किया और दुख की बात एक है कि यहाँ पर मंदिर के पुजारी का खट शे महा चलना मुश्किल हो जाता है जन्पत के नेताओं को चाहिए कि मंदिर के व्यवस्ता अपने हातों में है जिससे यहाँ का नर्मान और हो सके हैं स्यामनात मंदिर जो स्यामनात मंदिर है यह एक बहुत प्रसिद्ध तीर इस्थल है सीतापुर का स्यामनात मंदिर इतना प्रसिद्ध है कहा जाता है कि यहाँ पर एक जो मिस्त्री था उसकी वह नेत्रहीन था और नेत्रहीन मिस्त्री ने भगवान संकर से यह वरदान मंगा था कि भगवान अगर मेरी आखे आ जाएंगी तो मैं इस मंदिर का निर्माड कराऊंगा जब भगवान संकर ने उस मिस्तरी की आखों का जीवन उधार कर दिया भगवान संकर ने उसके नेत्रों में रोशनी परदान कर दी तो उस मिस्तरी ने इस सं सावन मास भर खोब भक्तों का भीड जमावडा जमा रहता है पर आज कल एक ऐसी यहां की विवस्ता है कि सावन में तो यहां भक्तों की भीड रहती है पर आज यहां के जो पुजारी है उनका खर्चा भी निकलना मुश्किल हो जाता है। हम अपने चाइनल के मारफट यहां आपको दिखाना चाहे रहे हैं कि स्यामनाथ बाबा में भक्तों की भीड का जमावडा सदेव बना रहता है पर कुछ दिन ऐसे होते हैं कि यहां पर भक्त बहुत ही कम संख्या में आते हैं। एस्प्रेस नियूज भारस से सुरेन तिवारी और पंकज की रिपोर्ट कैमरामैन खुसी राम चौधरी। उनकी नेत्र दिखाई पड़े लगा सब दिखाई पड़े लगा तो वो जो है सोयम उन्होंने मंदिर का निर्माण किया मतलब पहले तो अंग्रेज लोग आये खुदाई किये मतलब जो है तो यहां खून की धार निकली जब फढ़ुहा चलाया उन्होंने जब फून की ध पराफ्त से अमनाथ बाबा की लेकिन यहां अभी तक कोई अन्यरमाणन ही मतलब हो पा रहा है दुनिया के मंदिर चमक गये लेकिन भोले बाबा का समन्सदीर है चैमनिया यहां के नेता लोग जो है पैसा आता है हर जगे मंदिर का पैसा आता है लेकिन यहां का मतलब कोई नेता ऐसा है कोई सुनते नहीं है कोई भी नहीं सुनता है कि यहां मतलब जो है तूटा फूटा बना बिगड़ा जो है यह सबकार कराए मतलब जो है तो अब बस जो भी है हम लोग है जो भी आता है जतना होई सकता है वो करते हैं उनकी सेवा में लगे हैं बाकी जो मिल जाए पस भोले बाबा में आप तो देखी रहे हैं जो भी है तो यह है स्यामनाद बावा का मंदिर है दूर दूर से भक्त आते हैं बहुत दूर दूर ते मामता उनकी भूले बावा पूरी करते हैं तो इसलिए अपने आते हैं पूजा करते हैं चले जाते हैं तो बहुत प्राप्त मंदिर है भूले नाम हमारा है कमला गोसामी यहां पर सावन मास में तो बहुत भीड़ रहती है आज खर्चा निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है भक्तों की भीड़ कम रहती है इसके बारे में आप क्या कहिना चाहिए अरे भाई अब जैसा है निपड जाता है घुले नात की दूआ से और क्या होता है ज्यादा कुछ थे चार-पांच भाई लोग वही सब लोग इसपायर हो गये तो वही हम लोग देखते हैं चाचात आओं अपको सद्धेव से पुरोहित रहे हैं यहां के स्यामनास बाबा के क्योंकि आपका परिवार गोसामी परिवारों से रहा है इसके बाद भी यहां सरकार पूरी दरी क्लेंग मुला के यहां सरकार परिवारों से दिल ही बाद लोग देखते हैं चाहर सकार वगाए अहां सरको रहां सकते हैं ज несколько पिल और कम्झा उनास बादओेव क्ट्सित आपका लोग पिल एग अग